हेलो फ्रेंड्स टीपिका इस हेर और आज मैं आप सब लोगों के लेकर आई हूँ हेल्दी आठा पेट की रेसिपी जिसे मैंने बिना शुगर और बिना इस्ट के बनाया है तो सबसे पहले आप देख लीजिए इसके इंग्रीडियेंट ये ब्रेड जितनी आपको खाने में टेस्टी लगने वाली है ये आपके हेल्थ के लिए भी उतनी ही बेनीफीशल है क्योंकि इसमें हमने मैदा इस्तमाल नहीं करी है शक्कर इस्तमाल नहीं करी है और अगर घर में इस्ट नहीं है तो भी आप इसे आसानी से कुछ सामान की मदद से बना सकते हैं तो चलिए दूद इस्तमाल करना है वो रूम टेंपरेचर पे ही होना चाहिए अगर हम गरम दूद में गुड़ को मिक्स करने की कोशिश करेंगे तो वो फट भी सकता है और ज्यादा ठंडे दूद में आजानी से मिक्स नहीं होगा तो मेक्शर कि दूद आपका रूम टेंपरेचर पे रहे और जब यह अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम इसे एक बार छनी की मदद से छाल लेंगे ताकि गुड़ में जो भी गंदिकी हो वो रिमूव हो जाए और अब हमें सबसे पहले ब्रेट के मोल्ड को भी रेडी करके रखना है और इसके लिए इसमें आपने बटर इसे रेडी करा है और अगर आपके पास में ब्रेट का मोल्ड नहीं है तो आप घर में भी कुछ पुठे की मदद से या अखवार की मदद से और अलुमिनियम फॉयल लगा के ऐसे रेडी कर सकते हैं साथ ही ओवन को भी हम यहाँ पर तेज आज पर प्री हूट होने के लिए रख देगे और अब हम मिक्सी के बड़े वाले जार में सबसे पहले केले एड करेंगे फिर दही एड करेंगे इसमें और घी एड करेंगे आप चाहें तो गी की जगे बटर भी यूज कर सकते हैं लिकिन मैंने इसमें घी यूज करा है उसके बाद टेल एड करेंगे इसमें और यहां पर vanilla essence एट कर देंगे इसमें और अब जो milk हमने ready करके रखा था जिसमें हमने good को mix किया था उसे भी इसमें आदा ही mix करेंगे क्योंकि आदे का use हम बात में करेंगे और अब अच्छे से इन सब को blend कर देंगे तो इस तरीके से जब यह अच्छे से mix हो जाएगा तब हम इसे एक बड़े बर्तन में transfer कर लेंगे और इसमें add करेंगे हमारे क्योंके आटे को उसके बाद baking powder एट करेंगे उसके बाद baking soda add करेंगे और चुक्की भर नमक करेंगे जो की इसके taste को enhance करेंगा और एक बड़े चमच की मदद से इसे अच्छे से mix कर देंगे तीरे तीरे और जब यह mix हो जाएगा तो यह थोड़ा इस तरीके से गाड़ा रहेगा तब हम इसमें थोड़ा सा जो दूथ हमने बचाया था थोड़ा ही add करेंगे पूरा एकदम से नहीं add करेंगे और इसे mix कर लेंगे क्योंकि हमें इसकी consistency इस तरह रखनी है ज्यादा liquid form में यह नहीं रहेगा हम braid ready कर रहे हैं तो इसलिए इसे इतना ही गाड़ा रखना है और अब इसे फटाफट से braid के मोल में हम transfer कर देंगे और एक चमच की मदद से इसे evenly उसमें spray कर देंगे बिल्कुल एक सा इस तरीके से और अब यहाँ पर जो गुड़ वाला दूद बचा हुआ है थोड़ा सा उसे हम एक ब्रश की मदद से इसकी उपर आच्छे से पहला देंगे अगर आपके पास यह दूद नहीं बचता है त अब नॉर्मल दूद को भी इसकी उपर ऐसे बॉश कर सकते यह फोती अच्छा कलर लेकर आएगा इस पर और लास्ट में इसकी उपर यह वाइट तिल जो है उसे फैला दें अच्छे से और अब इसे हम बेक करेंगे और इसके लिए सबसे पहले गैस की आच को धीमा कर दें और इसकी जाली को मैंने रिमूब करके से रखा है क्योंकि जाली की उपर रखने पर इसका ढखकन एजीली बंद नहीं हो रहा था तो इसमें अंदर एक स्टेंड रखके उसकी उपर मैंने इसे लगभग 30-40 मिनिट के लिए वेक होने रख दिया तो 30-40 मिनिट बाद हमारी ये ब्रेट रेडी हो चुकी है और हम इसे पहले आराम से ठंडा करेंगे उसके बाद ही डिमोल्ड करेंगे और इस पर जो गोल्डन कलर है वो जो हमने गुड़ वाला दूद इस पर ब्रश किया था उसी कारण है तो आप लोग भी अपने घर में इसे एक बाद जरूर ट्राइ कीजिएगा और अगर रेसिपी में कुछ भी आपको समझ ना आया हो या आपकी कोई भी क्योरी हो तो मुझे कमंट बॉक्स में जरूर पुछेगा मैं रिप्लाइ जरूर कर दो तो वीडियो आपको पसंद आया तो इसे जरूर लाइक कर जरूर तेंक यू